Hello friends, स्वागता है आपका हमारे चैनल सरकारी जोग ज्यान पे आज की स्वीडियों बात करने वाले है SSC CGL 2019 के बारे में क्या latest important update है तो दोस्तो वीडियो को अंतर तक देगी तक जितनी भी important information हम आपके लिए हाँ पे लिखा है वो आपको पूरी मिल सके और दोस्तो वीडियो स्टाट करने इस पहला आपसे हमारे चोटी से request है अगर आपने अब तक हमारे चैनल सब्सक्राइब ने क्या तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो ताके आपको SSC CGL exam के साथ साथ अन्ने government exam की latest update मिल सके तो दोस्तो आज की स्वीडियों बात करने वाले tier 1 की आपके expected cutoff यहाँ पर क्या रह सकती है answer की आपके जारी हो चुकी यहाँ पर तो दोस्तो सबसे बड़ा survey हम आपके लिए हाँ पर लेका है कितने marks यहाँ पर इंक्रीज हो सकते हैं आपके जो hard shift है आप सब लोग के लिए top 5 जिनमें जो marks का increment है वो सबसे जादा होने वाला है तो पूरा shift wise analysis हम आपके लिए हाँ पर करके लेका है 100% static आपके लिए cutoff यहाँ पर रहेगी क्योंकि हम आपके लिए जो भी cutoff लेके आते जो strengths हमारे साथ mark share करते कई सारे social media platform पर अलग-अलग strengths हमारे साथ यहाँ पर जुड़े हुए चाहिए वो Facebook, Instagram हो, Telegram होई है जो हमारे साथ WhatsApp पर group है वहाँ पर भी कई सारे strengths हमारे साथ जुड़े हुए जोन्होंने अपने मात से हाँ पर share किया है तो सबसे पहले आप लोग 2017 की जो cutoff देख सकते हैं कि list 3 के अंदर कितने candidates की यहाँ पर pass किया गया था तो आप सब लोग पता है कि पहले cutoff आए गई थी उसके बाद आपकी जो cutoff है वो कुछ कम कर दी गई थी UR candidates की गई थी 126.50 OBC candidates की बात करें तो 110 ST candidates की बात करें तो 88.50 और SC candidates की बात करें तो लगबग 98 आप सब लोगों की यहाँ पर tier 1 की जो cutoff है वो गई थी अगर हम बात करें दोस्तो 2018 के अंदर तो 2018 के अंदर आप सब लोगों पता है कि normalization हुआ था और normalization में आप सब लोग पता है कि maximum 40 से 45 जो marks है strengths की increment हुएते और minimum अगर marks बात करें तो हम लगबग 6 से 8 या 5 से 8 marks है जो जाज़र है strengths के यहाँ पर increase हुएते तो cutoff आप यहाँ पर देख सकते हैं 2018 की UR candidates की 137.07 OBC की 131.18 ST की 103 और SC की बात करें तो लगबग 111.10 तो आप यहाँ पर देख सकते हैं और यह जो strengths है जिन्होंने अपने marks यहाँ पर share करें तो आप उन सब का screenshot देख सकते हैं जो कई सारे strengths है जो लगबग social media platform पर है तो आप देख सकते हैं कि strengths के जो किस हिसाब से यहाँ पर marks आ रख हैं तो दोस्तों अगर हम सबसे पहले और बात करें तो 4 तारिक यहाँ पर 3 shift तो यह 5 shift है जो आप सब लोग की सबसे आड़ती तो इन ही में ज़्यादा तर चांस है कि strengths को अच्छे खासे marks हैं यहाँ पर increment हो सके क्योंकि दोस्तों पिछली बार भी आप सब लोगों पता है कि CGL के अंदर जो increment है वो काफी ज़्यादा हुआ तो marks का और लोगों के लगबग लगबग 50 से ज़्यादा जो marks हैं हाँ पर increment हुए थे तो इस बार भी दोस्तों यही ट्रेंड चलता है अगर बात करें तो इतनी marks आप पर इस बार भी increment हो सकते है तो जिन strengths के लगबग यहाँ पर हम बात करें तो hard shift के अंदर 110 के करीब marks बन रहे हैं यह 115 के करीब तो वो अपनी यहाँ पर mains की तयारी बिल्कुल स्टार्ट कर दीजी क्योंकि आप सब लोग पताएंगी result के बाद आपको उतना time नहीं मिलेगा जो strengths के यहाँ पर अच्छे marks आ रहे हैं उन्होंने preparation तयारी कर दी होगी और उनके इस बार भी अच्छे है और mains में भी ज्यादा score कर नहीं तो आप बिल्कुल भी tension ना ले और यहाँ पर start कर दीजिए और अगर हम दोस्तों आप सब लोग पात करें कई सारे strengths के की सारे easy shift में जो marks है वो भी कम हो सकते हैं तो दोस्तों अगर हम आपको बताएं कि अगर आपकी easy shift है तो जैसे CPU के अंदर इस बार जो exam होते है यानि 2019 का उसके अंदर strengths के कई marks increase भी होते और कई सारे strengths के जो marks है वो decrease भी होते तो अगर आपकी easy shift है तो आप यह मान सकते हो आपके 2-3 marks यहाँ पर decrease भी हो सकते है और अगर आपकी hard shift है तो आप सब लोग को पता है कि जो marks है वो यहाँ पर कितने ज़्यादा increment हो सकता है और अगर हम बात करें आप सब लोगों के लिए त तो students के जो marks है और आप सब लोग देख सकते हो आपके पास सारे shift के paper ही आ चुके होंगे कि जो भी आपके दोस्ते हों सब से आप PDF देख सकते हो या आपको हमारे telegram channel पर पूरी PDF मिल जाएगी जितने भी students है तो सारा comply compile करके आपको यहाँ पर मिल जाएगा तो उस समय भी दे नहीं था जो language थी उसके उसमें पढ़ने में टाइम लग रहा था तो इसी बज़े से जो स्ट्रेंट्स के अगर सुरू में कोई hard question फटिया तो वहाँ पर ही चिंते दोख है और उसका पूरा महस का paper जो जहां पर 15-18 question attempt कर सकता था वहाँ पर सिर्फ 7-8 attempt वहाँ पर कर पाया तो इसी बज़े से आप सब लोग देख सकते हो कि normalization के अंदर यहाँ पर जो marks है कितने जाद increment हो सकते हैं तो दोस्तो 100% सटी cutoff तो हम आपको नहीं बताए पाएंगे लेकिन जो cutoff है लगबग लगबग आप सब लोग की इतनी रहने वाली क्योंकि हमने जितनी भी cutoff हम तक आप सब लोग को पताई है चाहिए वो CGL 2017 में जो हमने ये channel start किया था 2000 code case related videos बनाने के लिए तो हम अब काफी आ गया चुक है और लगबग अपनी जो families है 25,000 प्लस जो है यहाँ पे strengths हमारे साथ जुड़ चुक है YouTube के अंदर तो बात करें दोस्तों कि जो आपकी cutoff है इस बा 2017 हो CHSL 2018 tier 1 की cutoff हो CHSL CGL की जो tier 1 की cutoff है tier 2 की जितनी भी हमने cutoff बताई वो बिल्कुल accurate थी आप सब लोग हमारे previous videos जाके देख सकते हो अगर हम बात करें इस बार की जो आपके expected cutoff है वो क्या रहने वाली यहाँ पे तो दोस्तों अगर you are candidates की बात करें तो उनके लगबग 5 यहाँ पर दोस्तों 5 marks का difference लेकर चल सकते हैं तो 132 plus minus 5 अगर आपके marks बनते हैं तो कहीं न कहीं आप सब लोग 1 CF score यहाँ पर मान सकते हो अगर OBC candidates की बात करें तो दोस्तों लगबग लगबग 130 plus minus 5 आप लोग यहाँ पर लेके चल सकते हो ASIC candidates की बात करें यहाँ पर दोस्तों की ASIC candidates की लिए जो cutoff है वो कितनी रह सकते हैं तो लगबग लगबग 108 plus minus 5 आप यहाँ पर लेके चल सकते हो और ASIC candidates की बात करें तो लगबग 100 plus आप लोग यहाँ पर आपकी जो cutoff है वो यहाँ पर रह सकते हैं तो दोस्तों लगबग की अपनी तयारी हाँ पर कर सकते हैं क्योंकि आप सब लोग पता कि CHSL का पिडिक निकालना है हाँ पर थोड़ा difficult होता है CGL से तो आप बिल्कुल अच्छे से preparation करिए और जो भी CGL के अंदर questions आए उन सब की अच्छे से practice करिए जिस students का कल paper है तो हलाकि वो तो यहां पर नहीं देख पाएंगे questions लेकिन दोस्तों जिनका आने वाली shift में आगया exam है तो वो बिल्कुल अपने shift है जो अच्छे से देख के जाईए exams का कि जो CGL के अंदर कैसे-कैसे questions आयते तो कहीं ने कहीं कुछ न कुछ questions repeat होने के chances है और वो कुछ न कुछ न कुछ analysis के अंदर expected cutoff आई और लगबग लगबग दोस्तों आपको यहां पर बता दें आपकी जो cutoff है इतनी रहने वाली है तो अब आप बिल्कुल अपनी main exam की तयारी करते रहें और बाकी कोई भी latest update मिलेगी सबसे पहले आपको इस चैनल की दोरा provide करवा दी चाहिए तो चैनल को ज़रूर सबस्क्राइब करें दोस्तों और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेर करें ताकि उन्हें भी पता लग सके कि जो expected cutoff है आपकी यहां पर क्या रहने वाली है तो दोस्तों फिले लिए टेस्ट अब लेट अगर आपको हमारा वीडियो अच्छे लेगा तो दोस्तों अगर हम आपको बताए कि अगर आपकी easy shift है तो जैसे CPU के अंदर इस बार जो एक्जाम होते है यानि 2019 का उसके अंदर students के कई marks increase भी होते और कई सारे students के जो marks है वो decrease भी होते तो अगर आपकी easy shift है तो आप यह मान सकते हो आपके 2-3 marks यहां पर decrease भी हो सक सकता है और अगर हम बात करें आप सब लोगों के लिए तो students के जो marks है और आप सब लोग देख सकते हो आपके पास सारे shift के paper भी आ चुके होंगे कि जो भी आपके दोस्तों सबसे आप PDF देख सकते हो या आपको हमारे टेलिग्राम चैनल पर पूरी PDF मिल जाएगी जितने भी students से तो सारा comply compile करके आपको यहाँ पर मिल जाएगा तो उस समय भी देख सकते हो कि आप जो paper का कही न कहीं difference हुआ हो जादा तर जो difference हुआ है वो math section के अंदर हुआ है क्योंकि कई जगे तो math के question है काफी easy दे रखेते लेकिन जो कई exam के shift थे उसमें math का question था वो काफी tricky भी था जो language थी उसके उसमें पढ़ने में time लग रहा था तो इसी बज़े से जो students के अगर शुरू में ही hard question फटिया तो वहाँ पर ही चिंते दोख है और उसका पूरा जो math का paper है जो जहां पर 15-18 question attempt कर सकता था वहाँ पर सिर्फ 7-8 attempt वह वहाँ पर कर पाया तो इसी बज़े से cutoff अब तक आप सब लोग पताई चाहिए वो CGL 2017 में जो हमने ये channel start किया था 2000 code case related videos बनाने के लिए तो अब काफी आगया आ चुक है और लगबग अपनी जो families है 25,000 plus जो है यहाँ पे strengths हमारे साथ जुड़ चुक है YouTube के अंदर तो बात करें दोस्तों कि जो आपकी cutoff है इस ब 2017 हो CHSL 2018 tier 1 की cutoff हो CHSL